हेलो फ्रेंड्स, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेलू से तो देंगली पीपलगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में Line Block की वजह से काफ़ी ट्रेनें देरी से चलने वाली है और एक ट्रेन जो है तो अपनी डेस्टिनेशन से देरी से रवाना की जाएगी। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो को पूरी वॉच करें ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके कौन सी ट्रेनें जो है तो लेट चलने वाली है और कौन सी ट्रेन जो है तो अपनी डेस्टिनेशन से लेट निकलने वाली है। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, सेलू से तो देंगली पीपलगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में जो Line Block लिया जाएगा वो तीन टप्पे के अंदर जो है तो काम किया जाएगा। सबसे पहले दो अप्रैल को लिया जाएगा, उसके बाद जो है तो छह अप्रैल को लिया जाएगा, उसके बाद जो है तो नौ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को लिया जाएगा। तीन टप्पे के अंदर जो है ये Line Block का काम लिया जाएगा सेलू से तो देंगली पीपलगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में। सेलू से तो देंगली पीपलगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में जो Line Block लिया जाएगा उसकी वजह से पांच ट्रेनें ऐसी है जो कि जालना से तो सेलू रेलवे स्टेशन के दरमियान में देरी से चलने वाली है और एक ट्रेन ऐसी है जो कि अपने डेस्टिनेशन से ही एक सौ पच्चीस मिनट की देरी से जो है रवाना की जाएगी। इस लिस्ट में नंबर एक पर है one seven six one seven Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus Hazur Sahib Nanded Tapovan express Jalna से तो सेलू के दरमियान में एक सौ पैंतीस मिनट की देरी से चलने वाली है। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है one two seven double eight Nagarsol Narsapur superfast express Jalna से तो सेलू के दरमियान में एक सौ पाँच मिनट की देरी से चलने वाली है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है one seven two three two Nagarsol Narsapur superfast express Jalna से तो सेलू के दरमियान में एक सौ पाँच मिनट की देरी से चलने वाली है। इस दरमियान में चार नंबर पर ट्रेन आती है one seven six three zero Nanded Pune express Nanded से तो मानवत रोड रेलवे स्टेशन के दरमियान में नब्बे मिनट की देरी से चलने वाली है। इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर है one seven six six one Kacheguda से तो रोटेगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में चलने वाली एक्सप्रेस दो सौ चालीस मिनट की देरी से चलने वाली है। और इस लिस्ट में सब में लास्ट में आती है वो ट्रेन जो कि अपने डेस्टिनेशन से एक सौ पच्चीस मिनट की देरी से रवाना की जाएगी, जो कि रोजाना सफर करती है औरंगाबाद से हैदराबाद रेलवे स्टेशन के दरमियान में one seven six five zero Aurangabad Hyderabad express दो अप्रैल, छह अप्रैल और नौ अप्रैल दो हज़ार चौबीस को औरंगाबाद रेलवे स्टेशन से सवा चार बजे के बजाय छह बजकर पंद्रह मिनट को रवाना की जाएगी। इस बात का जो है तो आप लोग ख्याल रखिएगा। तो दो अप्रैल, छह अप्रैल और नौ अप्रैल को ये सारी ट्रेनें जो है तो लेट रहेगी और अपनी डेस्टिनेशन से भी जो है तो लेट रवाना होगी। तो ये थी आप लोगों के लिए सेलू से तो देंगली पीपलगांव रेलवे स्टेशन के दरमियान में Line Block को लेकर अपडेट। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।